असलाम अलेकुम लास्ट वीडियो में हमने ये देखा था कि आपने URL किस तरह एंटर करना है ID और पासवर्ट किस तरह एंटर करना है और सिस्टेम में इनिशली लॉग इन कैसे करना है अब इसका सेकेंड क्लिप है कि आपने जब लॉग इन कर लिया तो जब आप student account से login करेंगे मैंने महमद गयास के account से login किया login करने के बाद आपके पास जो initial screen आ रही होगी वो latest announcements के आ रही होगी आपके पास आपके relevant announcements available होंगे इस इन announcements को यहां पर बनाने का मकसद यह है कि जो भी campus ने आपको announce कोई चीज करनी हो या subject-wise कोई announcement हो तो यहां पर आ रही हो फिलहाल इन announcements के अंदर कुछ essential चीज हैं यहां पर shared है मैं चाहर हूँ कि मैं आपको एक एक करके overview करवा दूँ इसमें जो पहली announcement हो है How to join the online class अब basically इसके अंदर वो queries आपके address हो रही है वो आपके सामने आ गया अब how to join an online class के अंदर आपको उसने step-by-step guide provide किया वह यह हर आपके हर courses के अंदर है यह आप जब इसको login करेंगे login करने के बद आपके dashboard view के अंदर है इसका यह question आएगा how to join an online class अब उसने step-by-step इसको explain किया इसको basically मैं इसको summarize अगर कर रहा हूं तो summary इसके इस तरह से है कि जब आप course के अंदर जाएंगे timetable के हिसाब से timetable follow करते हैं for example आपकी English ही class है तो English के course को अजब आपना enter किया तो उसमें timetable में जो mentioned था live classroom उसमें इस live classroom का link है वो live classroom पे आप click करेंगे और वो zoom account को open कर देगा इसका prereq सिर्फ यह है कि आपके पास zoom already in the system available होना चाहिए आप मजीद यह instruction जाके read भी कर सकते हैं इसके लावर यहाँ पे आपका relevant timetable यहाँ पे uploaded होगा time table view भी आप यहाँ से जाके view कर सकते हैं और download कर सकते हैं मैं आपको open करके दिखा दूँ यह downloadable form में PDF लिंक इसका available है अब यहाँ से जाके अपना relevant timetable download कर सकते हैं Thank you